प्यारे बच्चों, indian geography का कोर्स शुरू करने वाले हैं। SSC एग्ज़ाम के लिए स्पेशली ये कोर्स होगा। एनिमेशन की हेल्प से हम पढ़ेंगे। इससे दो बेनिफिट होंगे। पहला तो आपके दिमाग में वो चैप्टर अच्छे से छप जाएगा। दूसरा, ये जो चैप्टर एक घंटे में कंप्लीट होने वाला था वो पाँच से दस मिनट में ही कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से, और पहले चैप्टर का नाम है भारत की स्थिति और विस्तार। सबसे पहले तो ये बेसिक बात जानिए कि हमारा प्यारा भारत एशिया महाद्वीप का हिस्सा है और हमारे प्यारे भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। हमारे भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। पूरे विश्व में तुलना की जाए तो ये मात्र 2.4 परसेंट है। मतलब पूरे विश्व में जितनी भी धरती है उसका 2.4 परसेंट ही हमारे पास है। और क्षेत्रफल के हिसाब से सातवें नंबर पर है हमारा प्यारा भारत। पहले नंबर पर रशिया है, दूसरे पे कनाडा है, तीसरे पे चाइना है, चौथे पे यूएसए है और पांचवें पे ब्राज़ील है, छठवें पे ऑस्ट्रेलिया है और सातवें पे इंडिया है, आप जानते हैं। तो ये सात कंट्री टॉप सेवन क्षेत्रफल के हिसाब से आपको याद भी होना चाहिए। ऐसे ही जनसंख्या के मामले में हमारा प्यारा भारत दूसरे स्थान पर है पूरे विश्व में। हमारे भारत की जनसंख्या की बात करें तो 121 करोड़ जनसंख्या है 2011 की जनगणना के हिसाब से। पूरे विश्व का 17.5% हमारे पास ही है। और पहले नंबर पर चाइना, दूसरे पे इंडिया हमने बता दिया, यूएसए तीसरे पे है। भारत की अगर लोकेशन की बात करें तो अगर हम जीरो डिग्री अक्षांश या जो भूमध्य रेखा को अगर आधार मानेंगे तो हमारा भारत नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, उत्तरी गोलार्ध में है। लेकिन हम ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड या ज़ीरो डिग्री देशांतर को अगर आधार मानेंगे तो हमारा प्यारा भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं हमारा भारत पूर्वी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में है। हमारे भारत का जो उत्तरी बिंदु है वो लद्दाख में पड़ता है, इंदिरा कॉल इसका नाम है, सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है। ऐसे ही मुख्य भूमि का जो दक्षिणी हिस्सा है इसके लैटिट्यूड आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड है और ये जगह तमिलनाडु के कन्याकुमारी में पड़ती है। इसका नाम कन्याकुमारी भी है और इसे केप कोमोरिन भी कहा जाता है। और उत्तर से दक्षिण की जो दूरी है वो बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। हमारे भारत का जो सबसे पूर्वी हिस्सा है वो अरुणाचल प्रदेश में है, किबिथू नामक जगह पर। यह बिंदु संतानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर है। और ऐसे ही जो सबसे पश्चिमी बिंदु है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर सर क्रीक है, गुजरात में पड़ता है। और इन दोनों के बीच की जो दूरी है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। पूर्व से पश्चिम जो दूरी है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। लेकिन एक और इम्पोर्टेंट बात, हमारे भारत का जो सबसे दक्षिणी हिस्सा है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पड़ता है। इसका नाम इंदिरा पॉइंट है, पिग्मेलियन पॉइंट भी इसे पहले कहा जाता था।
इसके लैटिट्यूड 6 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड है, मतलब उत्तरी अक्षांश है। ऐसे ही परीक्षा में पूछा जाता है कि सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है, सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है, सबसे उत्तरी दक्षिणी राज्य कौन सा है। तो याद रखिए सबसे उत्तर में जो राज्य है वो हिमाचल प्रदेश है। अब जम्मू कश्मीर नहीं है, वो केंद्र शासित प्रदेश हो चुका है। सबसे दक्षिण में तमिलनाडु है, सबसे पूर्व में अरुणाचल प्रदेश है और सबसे पश्चिम में आप जानते हैं गुजरात है। साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश की जो कर्क रेखा है वो भारत के बीचों बीच से गुजरती है। आठ राज्यों से गुजरती है। पहला गुजरात है, दूसरा राजस्थान है, तीसरा मध्य प्रदेश है, चौथा छत्तीसगढ़ है, पांचवा झारखंड है, छठवां आपका वेस्ट बंगाल है, उसके बाद सातवां त्रिपुरा और आठवां आपका मिजोरम है। तो ये आठ राज्य हैं जहां से कर्क रेखा होकर गुजरती है, याद रखिए। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। भारतीय मानक समय रेखा जिससे हमारे भारत का समय निर्धारित होता है, ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है। साढ़े बयासी डिग्री ये पूर्वी देशांतर है। पांच राज्य, पहला उत्तर प्रदेश है, दूसरा आपका मध्य प्रदेश है, तीसरा छत्तीसगढ़ है, चौथा उड़ीसा है और पांचवा आंध्र प्रदेश है। और ये भी परीक्षा में पूछा जाता है कि जो ये रेखा है साढ़े बयासी डिग्री, ये नैनी से होकर गुजरती है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के पास नैनी जगह है, वहाँ से गुजरती है। मिर्जापुर भी इससे नज़दीक है। हमारे भारत की जो ये अंतर्राष्ट्रीय मानक समय रेखा है, इसका और जीएमटी का अंतर साढ़े पाँच घंटे का है। हमारी जो आईएसटी है, जो मानक समय रेखा है, वो जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे है। एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात आपको मालूम होना चाहिए, भारत का जो सबसे पूर्वी हिस्सा है अरुणाचल प्रदेश, सबसे पश्चिमी हिस्सा गुजरात, इन दोनों के बीच में सूर्योदय का जो अंतर है ना, वो दो घंटे का है। मतलब अगर मान लीजिए अरुणाचल प्रदेश में पाँच बजे सूर्योदय होता है तो फिर गुजरात में सात बजे सूर्योदय होगा। दो घंटे का अंतर है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। क्यों अंतर है ये आपको पता ही है कि हमारा जो अर्थ है वो अपने अक्ष पर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। मतलब अगर दिशा की बात करें तो वो पश्चिम से पूर्व की दिशा में जा रहा है, तो इसलिए सूर्योदय सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में होगा, उसके बाद गुजरात में होगा। ऐसे ही एनिमेटेड और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए Shri Adda चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए।